Hello and welcome everyone आज की इस educational वीडियो में हम discuss करने वाले हैं Class 9 की English Beehive की poem On Killing a Tree को यह जो students यह जो poem है यह poem 8 है आपकी Beehive की book में और आज की इस वीडियो में हम इस poem को completely discuss आपके साथ करने वाले हैं आपको complete poem की summary इसमें use हुई rhyme scheme इसमें use हुए poetic devices के बारे में symbolic meaning के बारे में poem की literal explanation सब कुछ आपको इस वीडियो में कुछ ही मिंटों में सब कुछ पूरा करवा दिया जाएगा तो On Killing a Tree यह जीव पटेल की लिखी हुई एक बहुत ही अच्छी poem है जिसका अपना एक meaning है और कुछ symbolic meaning भी है देखिए दो तरह की meaning निकलते हैं हमेशा verses के, poems के एक तो जो होता है literal meaning जो उसमें words लिखे हुए है उनका meaning और एक होता है symbolic meaning जो poem indicate कर रही है indirectly तो कुछ poems में symbolic meanings भी होते हैं तो चलिए करते हैं शुरू सबसे पहले क्या है It takes much time to kill a tree Not a simple jab of knife will do it क्या कहता है कि किसी पेड को मारने के लिए किसी पेड को जड से खतम करने में बहुत समय लगता है बहुत time और effort लगता है सिर्फ चाकू का एक वार jab of the knife का मतलब चाकू का एक वार काफी नहीं होता एक पेड को खतम करने के लिए It has grown slowly consuming the earth जो पेड है वो धीरे धीरे इस earth को consume करते हुए बढ़ा हुआ है यहाँ पे जो यह word है consuming the earth इसका मतलब है कि जब पेड बढ़ा हो रहा था तो उसने water, minerals और बाकी चीज़े absorb की थी soil में से इसलिए यहाँ पे use किया गया है consuming the earth rising out of it, feeding upon its crust absorbing years of sunlight, air and water and out of its leprous hide sprouting leaves क्या कहता है यह rising out of it जमीन में से उपर की तरफ बढ़ा है यह पेड feeding upon its crust earth के crust से खाना लेते हुए earth के crust में से खाना लेते हुए feed करते हुए यह बढ़ा हुआ है कई सालों तक इसने sunlight, air और water का भोजन किया है यानि कई सालों तक लगातार इसको sun से sunlight हवा से air और मिट्टी से पानी मिला है तब जाके यह grow करना शुरू किया है and out of its leprous hide अब यह देखे यहाँ पे leprous hide का क्या मतलब है leprous hide का मतलब है bark of the tree जो पेड की भुरे रंग की चाल होती है उसको leprous hide कहा गया है leprousy एक रोग होता है skin disease होती है एक तरह की leprousy जिसको kushed रोग या code भी कहा जाता है regular language में उसमें क्या होता है हमारी skin का color अजीब सा हो जाता है अलग-अलग color की हो जाती है skin हमारी तो क्या कहा है leprous hide यहाँ पे किसको कहा गया ठीक है यानि बहुत मेहनत लगी है बहुत time लगा है इस पेड को grow करने में अगर आप यह सोचते हैं कि एक single jab of knife से खतम हो जाएगा तो ऐसा नहीं होने वाला आगे देखे आगे क्या कहता है so hack and chop but this alone won't do it इसलिए hack and chop तो आप कीजिए hack and chop का मतलब उस पेड की branches को काट दीजिए hack का मतलब होता है roughly किसी के उपर चाकू चलाना किसी पेड के उपर roughly बिना कोई direction देखे चाकू चलाना तो hack and chop आप कर दीजिए यहाँ पे hack and chop का मतलब है उस पेड की branches को काट देना ठीक है लेकिन इससे आपका काम नहीं होगा वो paid नहीं खतम होगा not so much pain will do it इतना सा pain इतना सा pain ये सब नहीं कर पाएगा the bleeding bark will heal क्या कहना चाहरा है ये the bleeding bark will heal and from close to the ground will rise curled green twigs यहाँ पे ये metaphor use किया गया bleeding bark उपर leproside में metaphor use किया गया था words कुछ हैं लेकिन indicate कुछ कर रहा है bleeding bark का मतरब यह है यहाँ पे कि जो आप जब चाकू चलाओगे पेड़ के तने के उपर तो उसके उपर जखम या निशान तो होंगे ठीक है लेकिन वो जखम वाले जो निशान है वो जल्दी ही heal हो जाएंगी ठीक हो जाएंगी तो bleeding bark का मतरब है कि आपने जो उसको जखम दिये होंगे चाकू चलाओगे वो जल्दी ही heal हो जाएंगी और ground के पास से फिर हरी हरी टहनिया निकलेंगी curled घुमी हुई और हरी हरी टहनिया निकलेंगी क्या कहता है ये कि अगर आप उसको जड़ से खतम नहीं करेंगे तो दोबारा फिर से हरी टहनिया उगनी शुरू हो जाएंगी ये कहना चाहरा है miniature balls which if unchecked will expand again to former size miniature balls का मतरब क्या है पहले तो छोटी छोटी टहनिया निकलेंगी एक जंगल का छोटा सा नमूना आपको दिखाई देगा एक पेड का छोटा सा नमूना आपको दिखाई देगा इसलिए उसको miniature balls कहा गया है लेकिन अगर आपने उसको check नहीं किया अगर आपने उसको रोकने की कोशिश नहीं की तो वो दोबारा अपने पुराने पेड की तरहें पुराने size का बड़े size का हो जाएगा तो क्या कहना चाता है बेच्छक आप उसको hack and chop कर दीजिए उसकी सारी टहनिया सारी पत्तियां काट दीजिए लेकिन फिर भी आप उस पेड को मार नहीं पाएंगे खतम नहीं कर पाएंगे क्यों क्योंकि उसके आसपास से कहीं कहीं से green color की twigs वगरा ठीक है हरे रंग की टहनिया उगनी शुरू हो जाएंगी और फिर वो पेड वैसा हरा भरा हो जाएगा जैसा की पहले हुआ करता था No, the root is to be pulled out नहीं आपको root जड से उखाड़ना है उस पेड को out of the anchoring earth anchoring earth का मतलब यहाँ पे देखी यहाँ पे anchoring earth क्यों use किया गया है earth उसको anchor कर रही है earth उसको संभाले हुए है जो धर्ती है, जो मिट्टी है, जो land है, जो soil है वो उसको पकड़े हुई है, उसको anchor कर रही है उसको grow करने में help भी कर रही है और उसको ground में fix भी किये हुए है तो उस anchoring earth से उसको pull out करना होगा किसको pull out करना होगा? पेड को जमीन में से, मिट्टी में से उखाडना होगा, बाहर निकालना होगा It is to be dropped, tied and pulled out, snapped out इसको रस्कियों से बांद के फिर खीचना होगा और completely snap करके जमीन में से बाहर निकाल देना होगा तब जाके आपका काम बनना शुरू होगा और pulled out entirely, पूरा का पूरा इसको बाहर निकाल देना होगा जमीन में से Out from the earth cave, जो इसने एक तरह की गुफा बना के खुद के लिए जगह बना रखिये मिट्टी के अंदर वहाँ से इसको उखाड निकालना होगा and the strength of the tree exposed जब आप उसको बाहर निकालोगे पेड को, तब आपको पता चलेगा कि उस पेड की असली ताकत क्या है ठीक है, यह क्या कहना चाहरा है यहाँ पे इस लाइन में यह कनवे कर रहा है कि उस पेड की असली ताकत उसकी जड़े हैं, पहले ज़़ें जमीन के अंदर छुपी होई थी, अब वो exposed हो गई है, अब आब वो आपको नजर आने लगी है, the source white and wet, जो source है पेड का जहां से पेड ने उगना और बड़ा होना शुरू किया है, यानि उसकी roots जो कि white color की हैं और wet है the most sensitive hidden four years inside the earth, यह उस पेड का सबसे sensitive part भी है, sensitive क्यों? क्योंकि अगर आप जड़ पे attack करोगे तो पेड खतम हो जाएगा, ठीक है? सबसे sensitive part भी है, सबसे strong part भी है, सबसे strong क्यों? क्योंकि यही वो part है पेड का जो इसको संभाले हुए है जो इसको food provide कर रहा है जमीन में से water windows provide कर रहा है जिसने इसको firmly ground के साथ hold कर रखा है जो सालों साल तक यह roots जमीन के अंदर छुपी हुई थी आपने उनको उखाड के expose कर दिया है, बाहर निकाल दिया है then the matter यहां पे matter का मतरब है कि जो आपने पेड को उखाड के बाहर निकाला है जो भी आपके सामने है जो भी हिस्वा आपके सामने है उसको matter कहा गया है of scorching and choking in the sun and air अब उस पेड के उस उस पेड को उस उखड़े हुए पेड़ को आप धूप में रख दो, छोड़ दो उसको, हवा और हीट, सन की हीट और हवा अपना काम कर देंगी, स्कोर्चिंग उसके उपर धूप गिरेगी, उसको चोक करेगी, जिसे गला दबाते हैं न किसी का, तो ऐसे यह जो सन की हीट है और जो एर ह वो उसको चोक करने का काम करेंगी, browning, hardening, twisting, withering and then it is done, पहले वो brown होगा, उसका तना है पेड़ की जो पतियां है, फिर hard हो जाएंगी, फिर twist हो जाएंगी, पेड़ की पतियां सूखने पर मुड जाती है, और withering, जढ़ जाएगा पूरा पेड़, पूरे पेड़ के सारे प symbolic meaning भी है, symbolic meaning यह है कि अगर आप किसी बुराई को खतम करना चाहते हैं, तो आपको उसे जड़ से उखाड़ना होगा, कुछ समय के लिए उसको कम करके, कुछ समय के लिए उसको काबू करके, control में करके, कोई फायदा नहीं है, अगर आपको अपने आसपास कोई social level दिखाई कोई बुराई दिखाई दे रही है, किसी की कोई गंदी आदद दिखाई दे रही है, तो आपको कोशिश ये करनी होगी कि आप उसको जड़ से खतम कर दें, उसकी roots को बाहर निकाल दें, क्योंकि अगर आप उसके उपर कुछ control करने की कोशिश करेंगे, हलका फुलका effort करें हैं, लेकिन जल्दी ही वो जो बुराई है, वो जो गलत चीज है, वो उभर के दोबारा सामने आ सकती है, तो यह इसका symbolic meaning भी है, जहां तक students rhyme scheme की बात है, तो इसमें कोई rhyme scheme यूज नहीं कि यह कोई definite rhyme scheme नहीं है इस poem की, जहां तक इसमें poetic devices का सवाल है, तो metaphors दो जगे मैंने आपको बताई यूज किये गए है, bleeding bark में, lepros hide में, यहां पे metaphors यूज किये गए है, alliteration यहां पे कुछ जगे पे यूज की गई है, ठीक है, जैसे bleeding bark में, b, b, repeat हो रहा है, तो वहां पे इसने alliteration भी यूज की है, जहां पे sun word का use इसने किया था, इससे पहले, वहां पे इ इसने S को repeat किया था, वहां भी alliteration का use किया जा रहा था, तो students, यह poem आपकी यहां खतम होती है, अगर आपको वीडियो पसंद आया है, तो please इसको like करना मत बोलिएगा, आपके एक like हमारे लिए बहुत valuable है, comment section में अपनी राय दीजिएगा, और subscribe तो आप करी लेंगे, आपको कहने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपको वीडियो पसंद आया है, I am sure of it, जाने से पहले एक बार वीडियो की description को जरूर से जरूर चेक कीजिएगा, क्योंकि वहां आपको English के, Assets के, Science के, Maths के, अपनी class के content देखने को मिलेंगे, chapter explanations देखने को मिलेंगी, तो आपकी बड़ झाल